हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं स्बाइब करें इत्तर करें करें। ममा मैं हाँ कि मममा आप ते इत्तर बूला है यह सब यह आपके लिए भूला है यह सब तो किया है बेठा आप जाओ उपने फ्रेंज के साथ एंजोई करो जाओ नाइस पार्टी जिल में तुमारी नौकरी जाने से बच कई तांक यू माम अम या शरफ बब्लु की वज़ए से आए हैं मालू मैं मालू मैं वैसे विस्माया कचेरा कौन देखना चाहता है मुझे तो बिल्कुली पसंद निया है हाई प्रितम हाई सोनीका कैसी है आप हालो हाई मैजिक शो दिखा मम्मी प्ली अच्छा ठीक है मैं एसे मैजिक शो दिखा कर लाती हूँ वैल डन वैसे तुम्हारे इस नहे कॉंट्रेक्ट में मेरे लिए हिस्सा तो जरूर होना चाहिए तुम्हारा दिमाग् खराब हो गया क्या दिमाग नहीं जवान खराब हो गई है मेरी अगर मैंने अपने जवान खूल दी ना पाथ प्राबलम होगा तुमहारे लिए मा अगर इसने मेरी पार्टी खराब की ना तो मैं इसे बाहर बिक्वा दूंगी माया बेटा तो कुछ भी मत बुलो अभी क्या आप लोग जादू देखना चाहेंगे अब मैं आप लोगों को सच में यहाँ जादू दिखाने वाला हूँ आज यहाँ पे जादूगर सिमसिम आप में से किसी एक को आस्मान की सेर कराएगा क्यों? ख्लेम में बैठाओगे क्या? नहीं सर आप देखिये तो सही जादूगर क्या करेगा यहाँ कौन है आप में से वो जिसमें है जगर आस्मान में उडने का सब को प्यों को पना सकते हो लेकिन मुझे नहीं दिखाव क्या दिखाते हो प्रीतम सुनिये तो सही आरे कुछ नहीं होगा आप अधादूगर साल प्लीज, प्लीज कम यहाँ आप अधादूगर साल आप नीचे उतारिये उनको प्रीतम नीचे आईए प्रीतम नीचे आईए यह क्या कर रहे हैं आप नीचे उतरिये झाले प्रहुषी अे झाले यह नीचे क्यों नहीं आ रहा है अरे यह किदर जाय रहा है अरे यह क्या हो गया अप्रितम प्रितम यह कहा रहे हो प्रितम प्रिटम प्रिज नीचे आ अग जिए आप लोग कुछ कीजेगा प्रिज आठि जा रहे हैं प्रिटम कोहिच करो ना उनको नीचे उतारो प्रिटम मैया प्लिज कुछ करो किसी कुछ बोलो मनियके Linkeen के ही सोनिक, तुम चित्ता बत करो, वो आ जाएगा प्रितम, प्लीज निचे आओ प्रितम प्लीज कुछ करो ना माया अंटी, प्लीज कुछ कीजिये प्रितम प्रितम सोनिक, संभालो प्रितम आजा, आजा, सोनिक, यहां दूटे, चलो, देखते, तो एक चलो, उपर शरके देखते तेरे, कहां गया प्रितम प्रितम प्रितम, प्रितम आजा, प्रितम जाएगा, और फिर भी कुछ सिळाग नहीं बिलता है, तो मैं सीर्डी को बुलाना होगा सोनिका हालो हालो हालो, प्रितम का है? चिंटू, मैं पापव वह पेज घर आजाएगा जाजू कार अंकल तो चलेगा है हाँ, तु रो माच, वा, रितम अंकल आ जाएंगे रात को वापस घर आ जाएगा फिल्हाल तुम उन सबसे के दो कि सब लोग अपने अपने घर चले जाए रितम आ जाएगा वर्ना मगर अपलो हो कोन, अप प्रितम कहा है हलो, हलो कोई बॉलता क्यों नहीं हलो? क्या हुआ, कиля हुआ?" कौन है Sonika? कोई नहीं, वो प्रितम घर चले गए है हम लो बस घर चले जाएगे पापा घर आ गए? हाँ बेटा, पापा घर चले गए है सूलो बेटा Sonika मेरी बात तो सुनो तुमने जहाँ कहा था, मैं वहाँ आ गई प्रिटाप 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 उठो प्रिटाप पंकज इन में से कोई भी तीन कार्ड उठाओ मैं यूँँ चुटकी में बता दूँगा कि तुमने कौन से तीन कार्ड उठाए हैं सर ये कार्ड का मैजिक है ना ये जाके अपने घर पे भाबी जी को दिखाओ उज खुश हो जाएंगी अरे नेनी अब भाबी जी को नहीं बता सकता मैं भाबी जी को घर में बहुत काम रहता है अगर गुस्ता होगी ना तो पोरिया विस्तर समेट के ब्यूरो आना पड़ेग अच्छा तो आप इसे लिए ब्यूरो में टाइम पर आते हो भाबी जी की डर के वज़े से यहां पर टाइम पर काम पर आना इस वज़े से नहीं अरे चुपकर तीन कार उठा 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 इसे भी सब देख लेंगे ना अब जादू भूल डाओगे कुछ बोला दूने नह तो में रैडियो आबरा की डाबरा चिंचुम पंकच तुमने राजा रानी और बदाम का इक्का उठाया है प्रूज़ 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 क्यार ये ट्रिक बंद करो, समझे? कार्ड उठाओ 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 इसके जेब में डाल दो चला निकला सर सर मेने कुछ नहीं कहा सर, ये कार्ड मेरे नहीं सर, ये फ्रेडी सर के है ये सीनियरों के मेरी एसी रगिंग करते रहते सर तेकूला तुमारे कार्ड नहीं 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 तुमारे कार्ड इसे कहते हैं चादू आप तो महान हो ये तो कुछ भी नहीं है एक्चली बच्पन में मैं जब छोटा था तो ऐसे हलो कोनवा संभल के बोट सारे जुतों के निशान है वह दूर तक जा रहे हैं पर नहीं कर दो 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 का invis mars आए कक्रीफिरे किसे महारा yard पर के सब्सक्राइअ कोई कोई चोट या ग्या कर दो वहां तो है दे अजित मिनान से काटा गया इसे अधा पाएगी निशान तो दिख नहीं देख नहीं देख नहीं अज़ अज़ के पास कोई भी अरेड़ी प्रूमी नहीं देख उसे अज़ पस कुछ मिलता है किया लाश वाप एर यहां पर फड़ी अज़ीब तरहिके से मिकराओं आजमाOoh यहांसे यहां अलग तरीके से यह यह यहां पर बिलकुल ललग तरहिकेव पैंटन गया जुटों की निशानों से पता चिल जायेगा कितने लोक्ते बुस बस, कुल छे जोडी जूतों की निशान है यहां पर, छे जोडी, उसमें से एक इस आदमी के जूते का निशान है, जो मरा हुआ है Sir, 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 यह, यह पेपर्स पी तेल लगा है, लगता है जो लोग यहां पर थे, इसमें कुछ खाने का सामान लाए होगा, और Sir, यह सारे पढ़ने एक जैसे, किसी करनेत के तब से फाड़े गा है तो नाश्ता अगर है तो आसपास ही मंगवाया होगा, अधा लगाओ, आसपास की दुखानों से, हाँ? अलो? हाँ बोल ले? क्या? Sonika जी आपका कहना है कि सिमसिम नाम के एक अजनभी जादूगर ने पृतम को हावा में उड़ाया और वो हवा में उड़ता उड़ता धर से बाहर जाके गायब हो जया और फिर उसकी लाश उपर से आपके पैरों में आके गिल जी विलकुल सही और इन सब की जिम्मेदार ये माया है Sonika जी, माया जी कोई जादूगरनी नहीं है ये तो आपके सामने ही थी ना? देखिये ना सर, ये कैसी बहकी-बहकी बाते कर रही है Sonika जी, आपको ऐसा क्यों लगता है कि रितम की इस हालत की जिम्मेदार माया जी है? सर, इनके और मेरे पत्ती के बीच में काफी टाइम से तनाव चल रहा था और वो पार्टी भी तो इन्हों नहीं रखी थी और वो जादूगर वो पी तो इन्हों नहीं बुलाये थे नहीं सर जी, जादूगर माया ने नहीं बुलवाये थे वो तो जिल्मिल ने बुलवाये थे जिल्मिल जिल्मिल माया की मैनेजर पता ही है जिल्मिल जी सर वो, मैडम ने एक दिन पहले कहा कि पार्टी में अलग तरह की जादू की योजना होनी चाहिए, तो बस तो वो जादूगर आपने बुलाये थे? नहीं सर, वो माडम को पसंद आए, ऐसे जादूगर मुझे मिली नहीं रहे थे और इसी दोरान मुझे जादूगर के मैनेजर का सामने से फोन आया, उनोंने मुझे कुछ वीडियो लिंक्स बेजी, मुझे वो पसंद आई तो मैंने उन्हे काम पे रख लिया वो जादूगर के मैनेजर का आपको फोन आया जी उन्हें कैसे बता कि आप जादू का ढून रहे हैं। पता नहीं सर। पिर सब उजाने के बाद आपने दुपारा फोन ट्राई किया। सर मैंने काफी बार ट्राई किया। लेकिन वो नंबर बार बार नौट्री चे बला रहा था। और जिस नंबर से मुझे फोन आया था। मैंने भी उस पर ट्राई किया, अगर वो भी नहीं लग रहा था। अच्छा माया जी, अब मैं चलता हूँ। ये क्या है? आप कौन है? ये.. ये मेरे ओफिशिल गेस्ट है, Mr. Arav. Sir, अब मैं जा सकता हूँ। आप कल लाद पार्टी में थे? नहीं, Sir. मैं तो यहां किसी काम के सिलसिले से आया था। कल खंडाला में मेरे एक इवेंट है, बस अब मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। ठीक, अगर आप पार्टी में नहीं थे तो आप जा सकते हैं। Thank you, Sir. Maya, कल तुमारा आना बहुत ज़रूरी है। Sure. नमस्का नाटी जी. नमस्के. Sवनिका जी, जिस नंबर से आपको फोन आया था आप, वो नंबर आप हमें दे दी। और जल मिल तूम। उन जादूगरों के जितने भी फोटो और वीडियो और फोन नंबर्स हैं। सभा में दो. कहिए, Sir. कितने समोसे पैक कर दूँ? अरे भाई, हम लोग समोसा काने नहीं आए। ये समोसा जो पैकिंग करते समें पेपर का इस्तमाल करते हैं। उसके बार में कुछ रूच्टा था. जी, मैं को समझा नहीं। यहां से चो दूसरी गली है। वहां पर एक बंच स्टोड हाउस में किसी का खून हो के है। ये कागस हमें वही मिले। मुझे कुछ पताने, Sir. देखिए इसको जान से पैचानते हैं, Sir. अरे, बाबा, ये तु वह नाएं शेनर की मैक्स का पीपर है। जो पिछले हफ्ते हम रद्धी में ले आया थे। विटा ये इन पेपर्स को तुम पेचानते हैं। आजी, Sir. मैं यहीं पढ़ता हूना। और मेरा यहीं स्कूल है। ये मेरा बेटा है। तमदम। मेरा असली नाम विने है। तो एक बात तो साफ हो गई। कि जिन लोगों के खिलाब सबूत मिले है। वो लोग तुमारे यहां से नाश्ता और खाना लेके जाते थे। और इसे काफी सारे कागस्ते हैं महां पर। मतलब वो लोग यह अक्सर आते थे। सहाब, दो लोग तो आते थे। दो चार दिन से रोज नाश्ता लेके जाते थे। हाँ साब, याद आया। लेकिन कल शाम से वो लोग नहीं आये। एक लड़का था और एक लड़की। और उस लड़की के चेहरे पे एक लंबा सा खाओ का निशान था। वो दीदी मुझे तौफिक की जादू दिखाती थी। और वो जो टिशर्ट वा लड़का साथ में आता था। वो एक समोसे के दो समोसे करके तबडब को दिखाता था। सर मतलब ये दो लोग और पांच लोगों में शामिल है। जो वहराव से गाइब हुए। हुँ, मजगता है। और ये लोग जादू भी दिखा रहे हैं। और अजीब बात तो यह के प्रितम के खून में भी जादू करो का हाथ। और वेरहाउस वाले खून में भी जादू जादू करो आप आपको अमारी भी स्केश पनाने होंगे। उस लड़की के और लड़के के। सालू के ये क्या हो रहा है। कैसा पिंटिंग बना रहा है। सर ये तो किसी पपेट का स्केश लगता है। नहीं नहीं पूर गी। पपेट नहीं है। जादू आपके वक्त, आस प्रीतम को इस तरह से हवा में उठाया गया था। इन दोन्स के सरी में। कैंट्रों इसके हातों पर ये निशान और ये पेटरी से देरा ह। यह निशान वो इनी डोन्स के स्ट्रिंक्स के हैं और यह डोन्स भी बैटरी से चलने वाले डोन्स हैं सर यह क्यों होता है? टेक्निकल भाशा में डोन को हम कहते हैं मानवरहित विमान, अनमेंड एरक्राब दरसल हर डोन अपने आप में एक रोबोट होता है, उड़ता हुआ रोबोट, फ्लाइंग रोबोट तो यह जादू था उन जादूगरों का लोग उड़ती हुई बोड़ी को देखने में हैरान थे लेकिन इस बोड़ी के तार जुड़े हुए थे उस द्रोन से जो आस्मान से आये था काफी उपर थे, इसलिए किसी को दिखाई नहीं पड़ा पर सर यह बोड़ी? इसकी मौत की वज़ा तो जादू नहीं इसे किसी दातेदार हतियार से काटा गया है पेट कटके अलग हो गया है वो भी रीड की हड़ी के दो हिस्से करके आये, मैंने शान दिखाती हूँ यह देखिया है, इसकी स्कें हीक से नहीं करती है, स्मूध नहीं है, हुर्दूरे तल्डिके से काटी गयी है और यह ज़रा गॉर से देखो बस इस आदमी ही लाश के पास से जो हमें वह खून दिखाए दिया था शूर में एक दब गोल गोल बूंदे जैसी है और बाद में यह बूंदे फैलती चली जाती है जैसे किसी ने स्प्रे किया हूँ और ऐसा सिर्फ एक औजार से हो सकता है आरे और सर यह आदमी एक जिमनास्ट भी था उसके हाथ पैर और जांगो के मसल्स में काफी खिचाव मिला है सर एक बात है इस प्रितम की जान एक जादूगर में लिया है और इस आदमी के साथ जो वेर आउस में लोग थे वो भी जादूगर थे यह उनका सारा खेल जादूगर इसे ही जुडा हुआ है पर है कोन यह जादूगर सर इन पांचों मजिशन्स के मेक अप के वज़े से पता ही नहीं चल रहा है कि यह दोनो यह औरत और यह आदमी इन में शामिल है यह नहीं पुर्वी उपर से दून नंबर पर जो औरत है ना मैजिशन्स में वो और नीचे की यह दो फोटोग्राफ्स है उसमें यह औरत इन दोनों के फोटोग्राफ्स जूम करो अब जीट देखो दोनों के चेहरे पर ऐसे सकार है जकम का निशाने नाक से लेकर भाएंगाल पे इसके है और यह इस फोटो में भी यह निशान उबरा हुआ मेकप से दबा नहीं तर इसका मतलब माया के घर पे और वेरहाउस में दोनों ही जगा यह लड़की थी हाँ और बाकी के चारों का भी पता चल जाएगा जैसे उनका यह मेकप उतर जाएगा ना वैसे सर यह रोहीत है ग्राफिक एक्सपर्ट वे इन पांचों फोटोग्राफ के मेकप उतार दोगे पर इनका असली चेहरा सामने आ जाएगा जी सर पर मुझे थोड़ा टाइम लगेगा चल शुरू हो जाएगा प्रेम जाएगा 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 इसका मतलब है ये दोनों माया के पार्टी में थे बाकि तीनों के साथ सर ये साभ वे रहा उसमें भी ओंगे हाँ हो सकता है सरे इनके चेहरे तो सामने आगए, मगर आम इन तक पुछेंगे कैसे? प्रितम की बीवी सुनिका को जितने भी नंबर से फोन आये थे, उस सारे के सारे नंबर चेक करो अच्छे तरह से, पता चल जाएगा. और शेहर में आर्डर जारी करो, कि जब तक हम ना कहें, शेहर में ना कोई पार्टी होगी, ना कोई मैजिक शो होगा. प्यारे बच्चो और पेरेंट्स, आज हम सब के लिए बहुत पड़ा खुशी का दीन है. अब बच्चो और बच्चो आज की इवन्स सुरू करते हम एक मजिक शो के साथ, बड़े ही काबिल जादूगर अपने खेलों से हमारे मनोर अजन करेंगे. यह देखो, मैजिशन आगे है. बच्चो, अब मैजिशन अपना सो दी खाएंगे. तालिया! प्रिंस्पल सर, अगर आज कोई बड़ा मैजिक एक्ट होगा ना, तो इसमें मैं साजूंगा. अरे ज़रूर, इसे तो बच्चे को प्रहना मिलेगी. बच्चो, शांदी बनाएं रखो. मैं हूँ विशाखा. और आज हमारी टीम आपके सामने जादू के कुछ ऐसे किरेदा दिखाएंगे, जो आपने न कभी देखे होंगे, न कभी सुने होंगे. अरी किरे जादी बनाएंगे. झाल झाल आज के जादू का सबसे बड़े खेल का और वह खेल हैं इंडिया का सबसे बड़ा जानामाना रसी वाला खेल झाल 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 जी सर प्लीज आईए बच्छो अब आप लोगों ने दिखा ना कि मेरा पार्टनर ऊपर गया है और अब यहाँ खिलाडी इस टोक्री के अंदर जाएगा और मेरा पार्टनर ऊपर बादोलों में गुम हो जाएगा और उसके बाद यहाँ खिलाडी ऊपर से नीचे आएगा और मेरा जादूगर इसमें से पार आएगा पर यहाँ पर दोय है मत मारो मुझे जोपत क्या आएग давай मत बचं़े जोब करें जोबत क्या था जासे जोषो ूफ जोचाओ मत मारो मुझे कोई तो बचाओ उपर जादू की लडाई हो रही है कुछ नहीं हुआ है बच्चो शान्तो शान्तो ये जादू है बस और कुछ नहीं है बच्चो ये कुछ भी नहीं है अब ये सारे पार्ट जुड़ जाएंगे और आपके औरोफ सर स्कूल के गेट पर आएंगे वो देखिए आपके औरोफ सर उस गेट पर आ गहें है अरे यहां तो कोई नहीं है चलो जाके जादूगर से पुछते हैं अरे यह लोग सब कहां चल गए यह सब क्या हो रहा है अरे आलोफ सर को यह लोग ने गुम कर दिया देल और फिमेल मिला कर पांच लोग हैं रंगे पुते चहरे में और उनके साथ वो जादू का सामान भी था और उन्होंने एक औरेंज सूट पहने आदमी को अगवा किया है शायद उसे मार भी दिया हो सारे शहर में नाकाबंदी करवा दो किसी भी हाल में यह लोग खंडाला से बाहर नहीं निकलनी चाहिए ओके आउट सारे मुमे में हमने इनके शोस पर पाबंदी लगा रखी थी इनका बाहर निकलना मुश्किल कर दिया था मगर इन लोग ने यहां खंडाला में आकर अपने काम को हंजाम दिया इसस माया यह जो हाथसा हुआ यह आपके पैचान वाले लोगों के साथ हुआ है पहले प्रीतम और अब यह आ रहा हो या तो इस गुना में आप भी शामिल है या फिर आपकी जान को भी खत्रा है अब ज़रूर हमसे कोई चुपा रही है नई सर ऐसी कोई बात नहीं है मैं और प्रीतम तो बिजनस पार्टनर थे हम दोनों की एक एंडेटेन्मेंट कमपनी थी रेंबो मैजिक नाम की जिसे हमने दो हजार दस पे आरव को बेज दिया था इस माया के माया चाल की सच्चा ही जानने के लिए हम इसके अधीत में जाना होगा इसके कमपनी और पार्टनर्शिप के कहानी क्या है यह पता लगाना पड़ेगा क्या? इसरा पार्टनर कौन है? यह माया ने तो इसके बारे में कुछ पता और नहीं था? पता नहीं सर इस बारे में आप लोगों को क्यों नी बताया रेंबो मैजिक कमपनी के तीन मालिक थे परितम, माया और रिशब और सर सुनने भी आया था कि ये रिशब जो है कई साल पहले कंप्री में कोटाला करके बहुत सारा पैसे लेके भाग गया था जिसकी वैसे माया और पीतम को ये कंप्री बेचनी पड़ी रिशब अभीजित माया ने इतनी बड़ी बात हमसे चुपाई क्यों इस रिशब के बारे में हमें कुछ भी क्यों नहीं बता है रिशब ये रिशब रहता कहा है अधर वागई गर को देख के लगता है कि काफी समय से बनता है हाँ काम करते हैं गर का कोना कोना चान मरते हैं एक एक इंज देक वाची तरहसे शायद कोई चुपावा सुराद मिलेचे रिजए रिजए रचागां प्रिचागां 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 सर्वाब हाँ एक देकी सर्वाइब उन पाच मैजेशिन्स की फोटो इनके हमें तालाशे और यह चट्वाँ जिसकी बॉडियों में मिलेथी सर्व सर्किसी वास का तुकड़ा मिला है वास का तुकड़ा और बागी हिस्सा का है बागी हिस्सा नहीं मिला सर्किस वास से तो कुछ नहीं किया रिशब को अब तक तो हमने घर का एक हिस्सा चाहन मारा अंदर से बाहर देखते हैं नहीं मिला हिस्सा बागी हिस्ट मिला कै खाके शचेन शचेन यह जब ते जब रिखा है जब पर कुछ तो गड़बड है जडरा है खुद करे देखो कि मैं अजब हुआ कि प्रहा हुआ कि प्रेत कि अप में अजज बेखान मैं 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 लगता है यह किसी का कंकाल है तो समब के साफ करो पर्त्यार से निखालो उसे बाहर देखो देखो लगता है यह इस वास का हिस्सा है यह देखो सर कुनी ने एक हिस्सा गाड़ दिया और एक हिस्सा अंदर ही छोड़ दिया तुरी लगता है मारते वक्त यह हिस्सा वही पर गिर गया है यह बच गया है तो उसने इसको दबा दिया है यहां पर प्रकुर्ण वरसी गड़िये रिशब ने वोटो में पहली थी सर रिशब की गड़ी मतलब रिशब को मार कर यहां गाड़ दिया है किसी में और लोग समझ रहे थे के रिशब गायव हो गया सर फिर तो में मया से पूश्टाच करनी होगी सर हां सचिन मया से तो पूश्टाच करेंगे ही खड़े लेकिन इतने जल्दी नहीं पहले इन बांचो मैजिशियंस को यह लेते हैं सर वो मैजिशियं के दो नंबर्स जो बात होगे थे सर वो क्या सर उनमें से एक नंबर ओन हो गया सर और हम सोच भी नहीं सकते सर कहां और किस से बात करने के लिए चेंटू बेटा आप यह सैंड्विच खा लो या मैं खाओ अगरा दूद तो आपको पीना ही पड़ेगा दूद नहीं पियोगे तो स्ट्रॉंग के से बनोगे बड़ा होना है न जल्दी चल्दी यह क्या है क्या हुआ बिटा कुछ नहीं माँ ठीक है चलो बिटा फिनिश करो यह किसका नंबर है हलो अपने चेहरे के हाओ भाओ बतले भीना अपने मा और बेटे से कहो कि मैं किसी जरूरी काम से बाहर जा रही हूँ और हमसे आकर रेखा विला पे मिलो और यह पुछने से पहले कि मैं कौन हूँ यह जानलो कि CID को पता चलाओ या ना पता चलाओ कि तुमने क्या किया है इन्टू सही सलामत रहे तो हमसे मिलकर इसाब पुरा कर लो तुम तुम जादुगर लोग या क्या कर रहे हो? आए माया जी आए एक मंधिर से हमारे शोना का सवकत है ये शो हमने खास और पे आपे के लिए प्लान किया हो एक रिखी शोड़ा मुझे चुप शाप खड़ी रहो और अज देखना कि हम तुमारा क्या हाल करते हैं शोड़ा शोड़ा शर्षब शैने नौण प्लुथ शौड़ा मुचे प्ली शौड़ा मुची तौड़ा वह हाम वह ऐसकर में एक चिला रहे हो और बाहरे, जिँख अने अजिख रहो ऊदू और इस खाथ दिन के लिए तो हमने अपने अपने दोस्त भी गवा दिया उसके साथ जवा था? वो प्रैक्टिश कदाया नब से भूल हो गई थी लेकिन ये गल्ती तुम्हारे साथ नहीं करेंगे हम डालो इसे बॉक्स में नहीं नहीं चोड़ा मचाब लेक्ञादा भी चोड़ा हॉआ तुम्हारे साथ नहीं हुआ था? आप चोड़ा उसे आप यहलों कुछ बागाचाथ तुम्हार नहीं हुआ जए भीवाटारों यह लोग तुम्हारा कोच्छ नहीं बिगाड सकते जावाद, बहुल अच्छा दमाशा था, पर इसे क्लामेक्स तक हम ले जाएंगे CID? बिल्कुल, बहुत जादु अदु केल लिया, अब जो जहां है, महीं खड़े रहे सर, इन लोगों ने मेरी जान लेने की कोशिश की मैंने इसे बचा लिया क्या मस्द बचाया आपने, राजिश्वरी जी? क्या मतलब है आपका? यही के इन पाचो मेदिशन्स के फोन बं थे और जैसे ही इन में से किसी एक का मोबाईल एक्टिवेट हुआ पहला फोन आया तो वो आपको आया मुझे? हो सकता है, मुझे कुछ भी पता नहीं अब तो ये ड्रामा करने से बाज आई है माया की मोबोलीमा और रिशव की सगीमा राजेश्वरी जी पहले तो इन पांचो को माया को मारने के लिए भेजा है अब खोद आगई है, बचाने के लिए मुझे ठील में, अब था बच्ञ जाओ अब ये तानू था, ये पता आउ अपने पेशे का गलत इस्तमाल किया है और लोगों का खून किया तुम लोगों ने अपने पेशे को बदनाम किया अब जेल में खेलना है चक्की पीछने का खेल राजय शोरी जी अब तो माया के घर में उसके साथ ही रह रही थी और वहीं पर फ्लैन भी कर रही थी पाक्ष मैजिशिन्स को लेकर अपने बेटे रिशेप की मौट का बदला लेने के लिए वागों क्यों ना करती मैं ये सब तैये ना क्यों नहीं करती इस माया और प्रीतम दे दोनों ने मिलकर मुझे और सारी दुनिया को दोके में रखा मेरे बेटे को दोके बाज मुझे और पगोड़ा का और तो और मुझे भी इस बात का भराउसा दिला दिया आपको कानून का सारा लेन चाहिए था कानून सजा देता इनको लेकिन आपने खुद कानून को हाथ में ले लिया सर आपका कानून सबूत मांगता है और मेरे पास कोई सबूत नहीं था सबूत नहा होने पर इस माया और प्रितम को कानून छोड़ देता यसलिए मैंने इनके साथ यह आरव को मारने का भी प्लान कर दिया था कि कोई सबूत ही न रहे तर माया तुमने क्यु मारा आरिशभ को सर वे ने रिशभ को नहीं मारा है वो इस दी वो इस दीन हालाती कुछ ऐसे थे तुम तुम घाबे में और मैं कर्ज में त्र भाए जिद केह रोज़ यह से मैं और माया मुसीबत तो और जलने वाले नहीं है! अगर तो नहीं दिखेगी और तो कुछ नहीं कहाएगा, समझा? तो मुझे संजाएगा क्या करना चाहिए या नहीं? हाँ? अगर तो मेरे रास्ते में आएगा ना तो मैं तो जोड़ोंगा देंगा मुझे मारेगा तु मुझे नहीं । whale रशप रुट। पुट। मैंगा रशाव्ट्स रशप रवोषप कि नु खिए यू दो नहीं मार जाएषए पर मैं पुलिस को सब कुछ बताऊंगी, और राजश्वरी आंटी को भी. म, मुआए, मैं पुलिस को बता दूँगा कि तुम्नेरे समय खुन किया है. पृतम ने मुझे ऐसे मजबूर कर दिया कि मेरे पास सौर कोई रास्ता ही दी, मचा. मैं सच कह रही हूँ, मुझे इस बात का बहुत अफसोस है, इसलिए मैं माँ को. मेरा बतलब राजश्वरी आंटी को अपने साथ अपने घर ले गई. मुझे तो इस बात का कभी पता नहीं चलता, कि इस माया ने और पृतम ने मेरे बेटे के साथ क्या किया है. लेकिन पिछले मैंने जब ये पृतम को धंका रही थी. देखो मुझे उक्साव मत थी, औरना मैं सब को बता दूँगा कि हम दोनोंने मिलकर पृतम को मारा है. तब मैंने सब सुन ली. सच्चा ही जानने के बाद भी आपने माया को कोई नुकसान नहीं पहुचाया, और इनके घर में ही रहती रही, क्यों? पिछले कई सालों से मैं इसके और इसके बेटे चिंटू के साथ इसके घर में रह रही हूँ. कई बार इसे मारने के बारे में सोचा. आज भी इसे मारना चाहती हूँ. लेकिन इसके बेटे चिंटू का खयाल आता है. उसी की वज़े से यो आज तक ये बच्चती रही. एक बच्चे से मैं उसके माँ को कैसे चीन सकती हूँ. राजे शोरीजी आपने अपना बेटा खो दिया. इसका दुख हम समझ सकते हैं. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अपने बेटे की मौत का बदला आप दो लोगों की जाने लेकर पूरा करोगें. नहीं? और माया, माया तुमने एक मुजरिम का साथ दिया. प्रीतम का साथ द तुम दोनों को कभी माप नहीं करेगा. करी से करी सजा होगी तुम दोनों.